हेलो दोस्तों, my own Tech Guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास कोई ईमेल आया है और उसमें आपका डॉक्यूमेंट attachment है और आप उसे डाउनलोड कर रहे हैं और आपका डॉक्यूमेंट डाउनलोड नहीं हो रहा है, जैसा कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मेरा एक मेल है और उसमें एक डॉक्यूमेंट है जो कि यहाँ पे कुछ इस प्रकार से अटैच रहता है और इसे अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं और इस प्रकार से downloading फ़ाइल करके दिखा रहा है और आपका ज़ीरो परसेंट पर रुका हुआ है और आपका ये डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आपको क्या करना है। तो दोस्तों, आपने यूट्यूब पे काफ़ी वीडियो देखी होंगी तो उसमें बहुत सारे ट्रिक्स बताई जाती हैं, लेकिन अगर आपको कोई भी ट्रिक नहीं काम कर रही है, जैसे कि यहाँ पे मैं सबसे पहले बता देता हूँ, आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ से आपको अपना ये जीमेल ऐप को अपडेट करना है और दूसरा आपको यहाँ से इसका जो डाटा है उसे क्लियर करना है। तो यहाँ पे आप जाएंगे स्टोरेज और कैच में, तो आपको यहाँ पे क्लियर कैच का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप क्लियर कैच करके देख सकते हैं। और अगर ये ट्रिक नहीं काम कर रही है तो आपको क्या करना है, आपको परेशान नहीं होना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया, फिर भी कुछ नहीं काम कर रहा है और अपडेट करने पर भी कुछ नहीं होता है, तो ऐसे में आपको घबराना नहीं है और आपको इमरजेंसी है और आपको उस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है तो आपको कोई तिकड़म लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली यहाँ पे मैं इसको यहाँ से अनरीड कर देता हूँ। और दोस्तों, यहाँ पे आपको जाना है अपने किसी ब्राउज़र में और वहाँ पे आपको लॉगिन करना है और आपके पास समय नहीं है और आप जल्दी में हैं, तो ऐसे में आपको अपने ब्राउज़र में जाना है और ब्राउज़र में जाने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है सेम ईमेल को, और सेम ईमेल को यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हैं। ईमेल लिखने के बाद आपका आ जाएगा। तो ये वेबसाइट होती है गूगल में, तो इस पर जाना है और आपको इस पर लॉगिन कर लेना है और यहाँ से आपका डॉक्यूमेंट डायरेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा मेल है, मैंने दो मेल से लॉगिन किया है, तो यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। और दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो मेरा मेल है और इसमें मेरा एक डॉक्यूमेंट attachment है, तो यहाँ से ये पीडीएफ जो है डाउनलोड हो जाएगी। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और आपकी पीडीएफ खुल जाएगी। और यहाँ पे मैंने एक बार डाउनलोड किया था, तो यहाँ से मैं फिर से करके दिखा रहा हूँ। तो जैसे ही आप अपना पीडीएफ खोलेंगे और टच करेंगे, उसके बाद आपका डाउनलोड हो जाएगा और ओपन हो जाएगा। यहाँ पे पासवर्ड लगा है, तो यहाँ से मैं इस पासवर्ड डाल के और आपको खोल के दिखा देता हूँ, ताकि आप बाद में ना बोलें कि ये फेक है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा पीडीएफ ओपन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ downloading की प्रॉब्लम थी जो कि ऐप से हो रही थी या फिर किस वजह से, मैंने काफ़ी सेटिंग भी किया और ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तब मैंने सोचा कि आपके लिए एक वीडियो बना देता हूँ ता, ताकि अगर आपके पास समय नहीं है तो आप इस प्रकार से डाउनलोड कर सकें और बाद में अगर आपका डाउनलोड होने लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका टाइम बच जाएगा और आप सेफली कोई काम कर पाएंगे। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।